मालवेच नर्मेते पई गुलाबी सुन्दी दी मारतो बाद किसाना दी बांफरनदा दावा करनवाले सीएम चरंजी सिंग चन्नी वलों हुन किसाना नू जल्द मुआवजे दा प्रोसा दता ग्याए परवावेच जलियां दी डीसिस तो नतिक तूबर तक सुबा सरकार वलों मुकमल रिपोर्ट मंगी गई है दासी की प्रवावेजलियां दे डीसिस नू सुबा सरकार ने हुकम किते ने कि नतीक तूबर तक हर हाल देवेच नुकसान दी रिपोर्ट सुबा सरकार दे अके पेश किती जावे सरकार वलों आखिया गया है क्यों किसाना दे नाले नर्मेदा मौवजा जल्द ही किसाना नू दिता जावेगा एते दासी की इस तो पहला ही सुबा सरकार वलों गिरदावरी दे हुकम देते गे सन आते हुन नतीक तूबर नो लाश्मी तौर ते रिपोर्ट देन दे हुकम जारी कीते गए ने जुस्तो बार एक यासरिया लग रिया ने कि नतीक तूबर नो मुखमंतरी चरंजी सिंग चन्नीवलों किसाना नो कोई राहत दी खबर देती जा सकती है आते मौवजा राशीदा एलान भी कीते जा सकता है जिकर जुग है कि मालवा पट्टी दे विच गुलाबी सुन्डी दी मार हीट किसाना दी नर्मे दी फसल तबाह हो गई है चरंजी सिंग चन्नीवलों पर वावित लाकिया दे विच दोरा भी कीता गया सी मौकमंत्री ने उस समय वी किसाना दो आख्या सी की मौावजा जरूर दिता जावेगा आते हुन्वी मौकमंत्री वलों नर्मा उत्पाद का नो प्रोसा दवाया गया है कि राश सिरकार इस नाजुक समय दे विच ओना दी सायता दे ली पूरी तरह बचन वाद है मौकमंत्री चन्दी सिंग चन्नी वलों किसाना नो एवी आख्या गया है कि जिनना किसाना दी अफसला गुलाबी कीड़े दे करके प्रबाद हुईयाने उवरोधी पार्टी ने चूटे पर चार दोरा गमरा होंतो बाच के रहन दासी की मुकमंत्री दियां हदायता ते हुण वित कमिशनर माल ने पांचलियां दे डेप्टी कमिशनर अदिनाल वीडियो कॉन्फरेंसिंग दराही तस्तीक प्रक्रियादी प्रगती दी समिख्या कीती है आते नर्देश दिते जा चुके ने कि नर्तिक दूबर तक पूरी रिपोर्ट पेजनी जिखीनी बनाई जावे पर दूसरे पासे किसाना दे विच चन्नी सिरकार दे खलाफ रोस भी देखन मिल रहे क्योंकि ओना वलों वड़ा एलान कीता गया सी मुआवजा देन दा पर अजो तक भी मुआवजा राशी किसाना नू नहीं मिल पाई है रोधी पार्टिया वलों भी सीम चन्नी दे इस वादे ते तिक्के निशान ने सादे जारे ने आमा दी पार्टि दे रागवचड़ा दे शोमना काली दल दे विकरम सिंग्म जीतिया वलों दासी की मुख मंत्री चन्जी सिंग चन्नी वलों गुलाबी सुन्दी दिनाल पर वावित बठिंडा जले द दोरे दौरान एक किसान दिनाल हम्दर दी प्रगताउं दे होए जाके आएसी आए खबर है आज आके आएसी चन्नी साफ आज तक मौफजा क्यों नहीं किया जदो सतर तो असी परसेंट डैमेज हो गया मैं इस गल्दी गल्द का रहे हैं कि नियत वेखो नियत कि नियत चे कड़ा वड़ा खोट है एदे चे की एना दा खर्चा होना होना तिन जारा जारा करोड़े रोजी खजार करोड़ दालान कर देंदे तिप पैसे पहले नहीं दिते जारे थोड़े तो इस ओनली 400 वी ते फ्रॉड हो रहे हैं पंजाब दे लोका नाल और कुछ नहीं हो रहे हैं कि गुलाबी सूंडी के लिए मुख्यमंत्री साब ने मुआफ़ तो भी किसान को मुआफ़ा नहीं मिला और ओस सारे किसानों को छोड़ो जिस किसान को गले लगाया जिस किसान को उन्होंने गले लगाया सरदार बलविंदर सिंग हालसा इसा। जो खड़े हैं सरदार बल्विंदर सिंग खालसा साब कातार सिंग वाला पिंड के रहने वाले खेत में मुख्यमंत्री जी के साथ खड़े हैं जिसकी फोटो उन्होंने हर जगा छापदी पूरे पंजाब में हर दिवार पर हमारे इस बिचारे किसान को भी मुआज़े की एक पूटी रकम नहीं मिली चंणी साथ की सरकार को किसानों को मुआज़ा देना चाहिए फोटों किछवा के किसान को फोटो शूट के लिए इस्तिमाल नहीं करना चाहिए किसान की नुमाईश नहीं करनी चाहिए आजाम आदमी पार्टी ये मांग करती है हमने पहले भी ये मांग रखी थी कि 75,000 रुपे प्रतियकड के हिसाब से गुलाबी सुन्डी से जो नर्मे की फसल बरबाद हुई है उसका मुआफ़ा किसान को 75,000 रुपे प्रतियकड के हिसाब से दिया जाए और उस खेत में काम कर रहे हैं मजदूर को लैंडलेस लिबरर को प्रति परिवार को आप 25,000 रुपे का मुआफ़ा दीजिए